चलिए, तो मैंने आपको डीएनए आरएनए के, के बारे में थोड़ा बहुत बेसिक बताया। अब मैं आपको बता रहा हूँ प्रोटीन के बारे में, ठीक है। तो एक हेडिंग डाल रहा हूं मैं जल्दी से, प्रोटीन, ठीक है। आपको पता है कि प्रोटीन आरएनए से बनता है, सब बात आपको मैंने सिखाया है, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ कुछ बेसिक बात बता रहा हूं जो आपको काम आएगा। पहली बात, इसके बारे में क्या बोलोगे आप? Synthesizes at synthe synthesizes synthesizes at ribosome. Ribosome पर बनता है, आरएनए से बनता है, कहां बनता है? राइबोसोम पर पड़ता बनता है, ठीक है। अब राइबोसोम कहां कहां आता है सब बात आपको हम बता देंगे, साइटोप्लाज्म ही होता होगा, जाहिर सी बात है, ठीक है, राइबोसोम में। अब राइबोसोम के बारे में आपको एक बात बताते हैं कि राइबोसोम खुद जो होता है ना, ये राइबोसोम खुद जो होता है made up of made up of R R N A and some protein. ये खुद कुछ प्रोटीन और आरएनए का बना होता है, यानी कि पहले कोई प्रोटीन बना होगा किसी अदर राइबोसोम पे, फिर वो एसोसिएट होकर आरआरएनए के साथ एक राइबोसोम बनता होगा। और मैं बता दूं ये बनता कहाँ है? मेड इन चाइना नहीं, मेड इन न्यूक्लियोप्लाज्म। ये बनता न्यूक्लियोप्लाज्म में है, मेड इन न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। लेकिन भाई अगर इसको प्रोटीन बनाना है तो इसको आना कहां पड़ेगा? साइटोप्लाज्म में, क्योंकि साइटोप्लाज्म कहां चलता है? Synthesizes at ribosome, protein synthesizes at ribosome in cytoplasm, in cytoplasm बनता प्रोटीन साइटोप्लाज्म में। लेकिन राइबोसोम जिस पर बनता है वो तो बनता कहां है? न्यूक्लियोप्लाज्म में। इसका मतलब राइबोसोम को आना पड़ेगा न्यूक्लियोप्लाज्म से साइटोप्लाज्म। मैं अब सीन क्रिएट कराने जा रहा हूं आपके सामने, ठीक है। अगला बात कि इसमें क्या होता है, मेडअप ऑफ बनता तो कहां है? राइबोसोम पर, पता चल गया। Made up of amino acid, made up of amino acid, amino acid. अब ये अमीनो एसिड के बारे में मैं तीन लाइन लिखने जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, आगे आपको काम आएगा। मेरे पास यहाँ जगह नहीं है तो मैं नेक्स्ट स्लाइड ले रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से। इसमें मैंने ये बताया कि प्रोटीन कहाँ बनता है? राइबोसोम पर बनता है, साइटोप्लाज्म में। राइबोसोम पर बनता है, साइटोप्लाज्म में। राइबोसोम किस चीज का बना होता है? आरआरएनए और कुछ प्रोटीन का बना होता है। राइबोसोम खुद कहाँ बनता है? न्यूक्लियोप्लाज्म में, ठीक है। और ये प्रोटीन जो होता है अमीनो एसिड का बना होता है, जो राइबोसोम पर बनता है। तो अमीनो एसिड तीन प्रकार का, अभी बताते हैं किस बेसिस पे। अमीनो एसिड वो तीन प्रकार का है। एक है neutral amino acid, neutral amino acid, एक है, एक है एसिडिक अमीनो एसिड और एक है बेसिक अमीनो एसिड।
ये तीन प्रकार के अमीनो एसिड हैं। अब आप यहाँ पे सोच रहे हो न्यूट्रल, एसिडिक और बेसिक का मतलब क्या? मतलब सब जगह एक ही होता है, H plus का देना और H plus का लेना, मतलब यहाँ पे ये है। तो इसके बारे में आप क्या लिखोगे? Neither, neither donate H plus nor accept H plus, तो ये न्यूट्रल है। इसके बारे में क्या लिखोगे? एसिडिक है, so donate H plus, donate H plus in medium, in medium. और इसके बारे में क्या लिखोगे? Accept H plus, accept H plus in, sorry, from medium, accept H plus from medium. बाकी कैसे कौन सा एटम एक्सेप्ट करता है सारी बातें करेंगे हम, अ, बायोमोलिक्यूल्स में। ज्यूटर आयन एक आयन बताएँगे, खुद छोड़ो, छोड़ो, मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं होता है ज्यूटर आयन, ठीक है। तुम्हारे मन में फिर डाउट आएगा, बस ये समझो कि H plus देना और H plus लेना, बाकी हम छेड़ेंगे तो बहुत बात छेड़ दोगे तुम, ठीक है। तो हम बायोमोलिक्यूल में बात करेंगे, कैसे लेता है कैसे देता है, ठीक है, पूरा एक आयनाइजेशन बताएँगे आपको, ठीक है। Donate H plus in medium और, अ, accept H plus from medium, ठीक है। रही बात कि अगर ये डोनेट कर देता है H plus को मीडियम में, सो, सो गेन, बोलो जी शिवानंद, अगर H plus ये किसी को दे देगा तो खुद पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज? जल्दी बोलो।
Negative sir.
Gain negative charge, gain negative charge. चलो जी, अ, हर्ष बोलो, accept H plus from the medium, so gain
Again positive charge.
Positive charge. और इसके बारे में न्यूट्रल है तो नो चार्ज। चलो एग्जाम्पल तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे, एक एक एग्जाम्पल, एक एक दो दो एग्जाम्पल ले लेते हैं बस। न्यूट्रल में जैसे वैलीन एक प्रकार का अमीनो एसिड है, वैलीन, ठीक है, एक प्रकार का अमीनो एसिड है, न्यूट्रल है, इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। एसिडिक वाले का, एसिडिक में जैसे कि आपको मैं बता दूँ किसका नाम एग्जाम्पल दे दूँ, glutamic acid, glutamic acid, glutamic acid ये एक प्रकार का एसिडिक अमीनो एसिड है। बाकी ट्रिक भी बताएँगे बायोमोलिक्यूल में, सारे इंपॉर्टेंट भी होते हैं। बेसिक वाला इस बार आया था, बता दूँ, ये बेसिक वाला जो अमीनो एसिड आया था ना, एक ही क्वेश्चन दो बार आया था, मतलब एक ही को क्वेश्चन जो है सेम क्वेश्चन दो को क्वेश्चन था, एक केमिस्ट्री में था और एक बायो में था। केमिस्ट्री में भी बायोमोलिक्यूल है ना, एक ही क्वेश्चन था कि which of the following amino acid is basic amino acid, और आंसर था उसका आर्जिनिन, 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 ठीक है। तो ये बेसिक अमीनो एसिड है। लाइसिन, नहीं नहीं सॉरी, आंसर था लाइसिन, आर्जिनिन वाला ऑप्शन में नहीं था, ठीक है, लाइसिन। तो ये दोनों बेसिक अमीनो एसिड है। और ये सेम क्वेश्चन केमिस्ट्री वाले में सेक्शन में भी आ गया और बायोलॉजी वाले सेक्शन में भी आ गया, सेम क्वेश्चन।
चार चार, आठ नंबर देखे गया होगा, एकदम इजी सा सवाल था, ठीक है? तो ये बेसिक अमीनो एसिड होता है आर्जिनिन और लाइसिन, ठीक है? तो अब यहाँ पे मैं क्यों बता रहे हैं? मैं बताना ये चाह रहा हूँ, जो बेसिक अमीनो एसिड होता है ना, ये बेसिक अमीनो एसिड तो इससे जो बना हुआ प्रोटीन होता है ना, यही प्रोटीन आपको डीएनए के पैकेजिंग में काम आता है मेनली। तो इसके मुझे बस लाइन यही बताना था, उसके लिए मैंने इतना तामझाम किया है, ठीक है? तो मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, mainly basic amino acid helps in, mainly basic basic amino acid helps in packaging of packaging of DNA. अब कैसे पैकेजिंग होता है सब बात हम कल पढ़ेंगे, बस आप इतना समझिए, कहीं पे अगर पॉजिटिव और नेगेटिव आ जाएगा तो चीजों को एक जगह लाना आसान है या डिफिकल्ट है? जल्दी बोलो सब लोग। पॉजिटिव नेगेटिव एक जगह आ जाए तो चीजों को एक जगह लाना आसान है या डिफिकल्ट है? आसान वाले हाथ खड़ा कीजिए, आसान वाले, आसान वाले, आसान वाले, ठीक है, आसान है क्योंकि सेम सेम चार्ज रहते हैं तो चीजों को एक जगह लाना डिफिकल्ट होता है, रिपल्सन लगता है। अपोजिट चार्ज होता है तो एक जगह लाना आसान होता है, अट्रैक्शन होता है। तो आप समझ चुके होंगे। न्यूट्रल अमीनो एसिड वहां पे कोई ज्यादा रोल निभाने वाला नहीं है डीएनए के पैकेजिंग में, एसिडिक भी निभाने वाला नहीं, क्योंकि निगेटिव निगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि डीएनए निगेटिव चार्ज है, अभी आपको मैंने समझाया है। और अब मैं बता रहा हूं कि बेसिक अमीनो एसिड पॉजिटिव चार्ज है, क्यों? क्योंकि वो H प्लस एक्सेप्ट कर सकता है मीडियम से, और H प्लस एक्सेप्ट कर सकता है तो फिर तो वो क्या हो जाएगा, आपको पॉजिटिव चार्ज खुद पे गेन कर लेगा, और खुद पॉजिटिव चार्ज रहेगा तो डीएनए को अट्रैक्ट करेगा, तो इसलिए वो पैकेजिंग में हेल्प करता है। तो mainly basic amino acid helps in packaging of DNA. तो ये है आपका प्रोटीन का कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, ये वाला ले लिए थे, फिर से ले सकते हैं, वन टू थ्री क्लिक। चलिए ये वाला लीजिए, वन टू थ्री क्लिक। यहां तक किसी को कोई दिक्कत हो तो बोल सकता है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत हो तो बोल सकता है, नो प्रॉब्लम। चलो शिवानंद पहले एक मिनट बताओ, तुमको कितने बजे जाना है? आधा घंटा और क्लास चले तो कोई दिक्कत?
No sir.
अरे पढ़ो, बड़ा मस्त चीज अभी समझाएंगे, ठीक है, बोर्ड नहीं होगा, ठीक है, मस्त चीज समझाएंगे अभी, मतलब बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं ये सब, अब थोड़ा मस्त चीज समझाएंगे हम लोग, ठीक है। तो अब आते हैं हम लोग न्यूक्लियस पे। देखो हम लोग कितना बेसिक चीज सीखे हैं, सब molecular biology की बेसिक्स है, कल से ही हम सीख रहे हैं molecular biology की बेसिक्स। कल वाला, अच्छा ये हर्ष, तुम थोड़ा नोट्स में आगे बढ़ो, क्योंकि तुम्हारे नोट्स पे हर कोई अब डिपेंड हो गया है। एटलीस्ट टारगेट वाला, बेसिक वाले बच्चे भी तुम्हारे नोट्स को देख देख के सीख सीख के बना रहे हैं, लोग को मतलब अभी दिमाग उतना ज्यादा काम नहीं कर पाता है, तो तुम थोड़ा जल्दी जल्दी करो नोट्स में काम, है ना, थोड़ा आगे बढ़ो। और आज का नोट्स कहाँ तक लिख ली हो तुम?
सर आज का उसके बाद एक पेज और लिखे थे।
इतना स्लो लिख रहे हो तुम?
नो सर, वो टाइम मैनेजमेंट अभी तक नहीं हो पाया है सर क्लासेस के लिए सर।
थोड़ा जल्दी करो। चलो।
Yes sir.
हाँ अब हम देख रहे हैं क्या? न्यूक्लियस पे लौट के आ रहे हैं, ठीक है? तो न्यूक्लियस के बारे में हमने कई सारी बातें करी थी, ठीक है? याद करो, याद हो तुमको। अब हम क्या कह रहे हैं, एक लाइन लिख रहे हैं, ऐसे। न्यूक्लियस, सीधा लिख रहे हैं फ़ंक्शन ऑफ़ न्यूक्लियस, लो। वैसे तो बहुत सारे फ़ंक्शन है, फ़ंक्शन ऑफ़ न्यूक्लियस। फिर स्ट्रक्चर देख लेंगे हम लोग। तीन चार फ़ंक्शन बता रहे हैं, तीन चार फ़ंक्शन बता रहे हैं। पहला, hereditary control, hereditary T O R Y होगा शायद, हेरिडिटरी कंट्रोल, ठीक है। हेरिडिटी का मतलब क्या होता है, मैं सिंपल सिंपल बता देता हूँ, सब लोग सुन ले, जिनको नहीं मतलब पता वो अपने नोट्स में ऐड कर सकते हैं। हेरिडिटी का मतलब होता है किसी भी कैरेक्टर का एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में जाना, ये क्या होता है, हेरिडिटी होता है, और इसका स्टडी कहलाता है इनहेरिटेंस, ठीक है। तो हेरिडिटी का मतलब किसी भी कैरेक्टर का एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में जाना। तो जो ये हेरिडिटी है, ये जो हेरिडिटी है, इसका कंट्रोल न्यूक्लियस के पास कि कौन सा कैरेक्टर एक जनरेशन से नेक्स्ट नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा। माई बाप गोरा है, काला है, क्या है, बच्चा क्या होगा, इसका सब सारा कंट्रोल न्यूक्लियस के पास होता है, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होता है। तो इसलिए क्या बोलते हैं, फ़ंक्शन ऑफ़ न्यूक्लियस। पहला फ़ंक्शन क्या बोला है मैंने, हेरिडिटरी कंट्रोल, मतलब जेनेटिकल कैरेक्टर का ट्रांसमिशन। आप इसके नीचे में लिख सकते हो, इसका नीचे में लिख सकते हो ट्रांसमिशन, मतलब समझ रहे हो ना, transfer, transmission, transmission of genetical character. कैसे करेक्टर, जेनेटिकल कैरेक्टर। आजकल तो करेक्टर वो भी होते हैं जो आदमी के ढीले हो गए। Genetical character from one generation, from one generation to next generation, to next generation. तो पहला फ़ंक्शन ये हो गया कि हेरिडिटरी का कंट्रोल। दूसरा फ़ंक्शन, दूसरा function have metabolic control of cell, have metabolic control of cell. Cell के अंदर जो मेटाबॉलिज्म चल रहा है ना, उसका कंट्रोल न्यूक्लियस के पास होता है। यस, उसका कंट्रोल न्यूक्लियस के पास होता है कि कौन से मेटाबॉलिज्म का रेट बढ़ाना है, घटाना है, कब क्या करना है, सारा खेल न्यूक्लियस करता है, ठीक है। तीसरा, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के अंदर सारी बातें चल रही है। तीसरा, have control of all cellular activity, have control of all cellular activity. Cell के अंदर जो कुछ भी चलता है ना, न्यूक्लियस को बिना बताए कुछ नहीं हो सकता। मैं बता दूँ, एक इंस्टीट्यूट है यार, उस इंस्टीट्यूट के अंदर क्या चल रहा है बिना डायरेक्टर को बताए कुछ नहीं हो सकता।
अब इसका मतलब ये नहीं है कि हम सेल डिवीज़न में पहले न्यूक्लियस पढ़ाने, उसके बाद सेल डिवीज़न पढ़ा लें तो ये भी बात हम डायरेक्टर को बताने जाएँ। फिर तो हम अनाज में पहले सब्ज़ी खा रहे हैं कि पहले दाल खा रहे हैं, ये भी हम डायरेक्टर को बताने जाएँ। इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो भी मेन मेन काम ऐसा हो रहा है कि कुछ काम कि ये फ़ंक्शन करना है और इस फ़ंक्शन को परफॉर्म कराना है, ये बातें पहले न्यूक्लियस को बताना पड़ेगा। न्यूक्लियस डिसाइड करेगा कि करना है कि नहीं करना है। अब तुम्हारे मन में मच रही होगी एकदम हलचल कि सर ये सब चीज़ का एक्सप्लेनेशन दीजिए, कैसे होता है मेटाबॉलिक कंट्रोल न्यूक्लियस कैसे करता है, हेरिडिटरी कंट्रोल न्यूक्लियस कैसे करता है, हैं? आ, आ, सारे सेलुलर मेटाबॉलिक सेलुलर एक्टिविटी का कंट्रोल न्यूक्लियस कैसे करता है। देखो हेरिडिटरी कंट्रोल कैसे करता है ये तो आप पढ़ भी लोगे फिर से कम से कम जेनेटिक्स में ट्वेल्थ में। बाकी मेटाबॉलिक कंट्रोल सेल के हाथ में कैसे है, मतलब न्यूक्लियस के हाथ में कैसे है, और all cellular meta all cellular activity का कंट्रोल सेल के हाथ में कैसे है, ये बातें आप अभी नहीं समझ पाओगे और आपके लेवल पे किसी काम का नहीं है। आप एमबीबीएस सब करोगे ना उस टाइम आपको समझ में आएगा। एमबीबीएस नहीं भी करोगे तो आप जब पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे बायोलॉजी से किसी भी स्ट्रीम को लेकर तब समझोगे ये बात इस लेवल पे बताने लायक है ही नहीं। लेकिन इतना बात आपको बचपन से पता होना चाहिए कि न्यूक्लियस के पास ये तीन मेजर फ़ंक्शन है, हेरिडिटरी कंट्रोल, मेटाबॉलिक कंट्रोल और कंट्रोल ऑफ़ और सेलुलर एक्टिविटी। क्या आप इस तीनों फ़ंक्शन को देखकर ऐसा कह सकते हो कि nucleus is director of cell? बोलो, nucleus is director of cell. From above point, from observing, from observing, from observing above, above point, मतलब कि ये points, we can say, we can say, we can say nucleus is director of cell. Nucleus is director of cell. Cell क्या करेगा इस सब का कंट्रोल किसके हाथ में है? न्यूक्लियस के हाथ में। इसीलिए न्यूक्लियस को क्या बोला? डायरेक्टर ऑफ़ सेल। तो बोलो किसी को कोई दिक्कत है डायरेक्टर बोलने में? अरे बोलो, हमको नहीं बोलना है डायरेक्टर, हमें डायरेक्टर बनने का शौक भी नहीं है। मेरा ऐसा मानना है कि इस दुनिया में इससे बड़ा कोई वर्ड हुआ नहीं और ना हो पाएगा, और वो वर्ड बता देता हूँ मैं, इससे बड़ा वर्ड ना हुआ है कभी और ना हो पाएगा। ठीक है, इससे बड़ा वर्ड ना हुआ है ना हो पाएगा। अब बताओ आप मैं ऐसा कैसे कह रहा हूँ? दुनिया में कोई ऐसा आदमी हो जो अपने गुरु को गुरु ना मानता हो, बता दो, चाहे वो आईएएस हो, चाहे वो आईपीएस हो, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो इंजीनियर हो, कोई भी ऐसा हो जिसका गुरु ना हुआ हो, ऐसा कोई भी आदमी।
कोई नहीं, सबका गुरु होता ही है, ठीक है। तो इससे बड़ा कोई वर्ड है ही नहीं। इनफैक्ट यही है वो जो इस पूरे जगत को सिखाते हैं। हमें इससे बड़ा और कोई वर्ड चाहिए नहीं भाई, हमें ये मिल गया ये काफी है, यही इसी को संभाल लें यही काफी है, इसी को मेंटेन कर लें यही काफी है। हमें डायरेक्टर बनने का शौक नहीं है, हम तो यही काम कर लें। लेकिन न्यूक्लियस क्या है, डायरेक्टर है। और डायरेक्टर क्या होता है ना, जो हर किसी पर ध्यान रखता है कि कौन करेक्टर को इस, इस जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में जाना है, न्यूक्लियस डिसाइड करेगा। कैसे करेगा सब बात आपको जेनेटिक्स में समझ में आ जाएगा पढ़ते पढ़ते। जो पढ़े उनको अब फील भी हो रहा होगा कि हाँ सर, सच में सर सब कुछ तो न्यूक्लियस के थ्रू ही हो रहा था, सब कुछ तो जीन ही कर रहा था। मेटाबॉलिक कंट्रोल और ऑल सेलुलर एक्टिविटी का कंट्रोल कैसे करता है न्यूक्लियस, ये बातें इस लेवल पे आपको समझ में नहीं आएगा। लेकिन याद रखना है कि जितने भी काम हो रहे थे यूकैरियोटिक सेल के अंदर, सारा कंट्रोल न्यूक्लियस के अंदर होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, डायरेक्टर ऑफ सेल। बोलो यहाँ तक समझ में आ गया सबको? हाथ खड़ा करो जल्दी से। कोई एक मीटिंग से गायब है, इरहान, इरहान मीटिंग में नहीं है,
इरहान तो है सर।
नहीं है।
अब मेरा आवाज आ रहा है ना सर?
ओ अच्छा अच्छा, हाँ दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया, चलो ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब हम आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस पे, ठीक है। यहाँ तक अगर क्लियर है तब हम आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस। देखिए हम बहुत जितना बेसिक हम आगे बताने वाले थे वो सारा बेसिक बता दिया। अब स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस में कम से कम आधा पौने घंटा लगेगा मुझे, ठीक है। कुछ बच्चों का छह बजे है क्लास, तो मुझे लगता है ये ओवरलोडिंग देने से फायदा बेटर क्या होगा कि आज इतना ही रहने देते हैं, जितना पढ़ा लिए। क्लास अब्सेंट तो नहीं हुआ ना, कम से कम पढ़ा तो लिए ना, पढ़ा तो लिए ना कम से कम। तो कल से हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस, लगेगा अभी दो ढाई दिन और लगेगा न्यूक्लियस में, ठीक है। क्योंकि देखो यार मैं बेसिक लेके चलता हूँ ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। न्यूक्लियस इतने अच्छे से समझा दूँगा कि सेल डिवीजन अपने खेल खाल के रख दोगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में ही, ठीक है। आज की क्लास यहीं रोक देते हैं और नेक्स्ट क्लास हमारा जैसे टाइम पर होता है ग्यारह बजे वैसे ही होगा, ठीक है। अब किसी को डाउट है फाइनली तो पूछ लेते हैं एक बार जल्दी से बोलो। इरहान कोई डाउट है?
No sir.
Harsh,
No sir कोई डाउट नहीं है।
Abhishek,
No sir.
Atiq,
No sir.
Irhan से पूछ लिए। शिवानंद
सर.
क्या बोल रहा है?
No sir.
हाँ चलो ठीक है, छुट्टी कर दे रहे हैं। और जो है ये हर्ष तुमको थोड़ा और इजी रहेगा, ज्यादा आज नहीं पढ़ाए हैं, जितना पढ़ाए हैं वो दो तीन पन्ने में लिखा जाएगा, ठीक है। तो जो है कि कोशिश करो कि चीजों को जल्दी से लिख के भेजा करो, ठीक है। और हर्ष तुम क्या करो, तुमको रुको पहले इसमें इस रिकॉर्डिंग को ऑफ कर देते हैं, क्लास हो गई खत्म।